Good morning students. We were doing first chapter of class 9th biology that was improvement in food resources और इसके अंदर हमने न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट किया था प्रीवियस लेक्चर में और आज हम करने वाले हैं next that is irrigation crop production management का second point that is irrigation irrigation का मतलब होता है सिंचाई। The process of supplying water to crop plants by means of canals wells tubewells etcetera कि जो हमारी क्रॉप्स ग्रो कर रही हैं फ़ील्ड के अंदर, उनको किसी ना किसी मेथड से पानी पहुंचाना। अब प्लांट्स को वाटर क्यों ज़रूरी होता है? देखो, प्लांट्स के लिए वाटर बहुत नेसेसरी है क्योंकि प्लांट्स को ग्रोथ के लिए जो न्यूट्रिएंट चाहिए हैं वो उनको सोयल से मिलते हैं और सोयल से न्यूट्रिएंट जो हैं पानी में घुल के ही प्लांट की रूट के अंदर जाते हैं। अगर पानी ना हो तो वो न्यूट्रिएंट जो है प्लांट के अंदर एंटर नहीं कर सकते। तो प्लांट्स की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए वाटर बहुत ज़रूरी है। देखो, न्यूट्रिएंट्स की ट्रांसपोर्टेशन के लिए वाटर ज़रूरी है, ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करती हैं रूट्स प्लांट्स की, ठीक है। और हमें सोयल को लगातार गीला रखना होता है, मॉइस्ट रखना होता है ताकि कंटिन्यूस सप्लाई हो सके वाटर की। फिर जो सीड हम ग्रो करते हैं फील्ड के अंदर, उन सीड्स को जर्मिनेट करने के लिए भी, उनको उगने के लिए भी पानी की ज़रूरत होती है। इसलिए जब सीड ग्रो करते हैं तब भी सोइल को, जो मिट्टी होती है खेत की, उसको गीला किया जाता है, मॉइस्चर दिया जाता है उसको। irrigation का मतलब है वही अगेन कि प्लांट्स को वाटर की सप्लाई करना। अब ये वो सप्लाई जो है वाटर की, ये रेन के थ्रू भी हो सकती है या हमारे रिवर्स जो हैं उनके थ्रू हो सकती है या ट्यूबवेल हैं। डिफरेंट मेथड्स हम देखेंगे अभी irrigation के। ये डिपेंड करता है कि जो क्रॉप हम कौन से एरिया में ग्रो कर रहे हैं और किस टाइप की सोइल है, उसी तरह से उसकी वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। कई सोइल को ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, कुछ सोइल ऐसी होती हैं जिनको कम ज़रूरत होती है। समर के दिनों में ज़्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि हीट होती है और कुछ पानी हीट की वजह से, सनलाइट की वजह से भाप बन के उड़ जाता है, इवेपोरेशन होती है। तो ये डिपेंड करता है कि कौन सा सीज़न है और किस सीज़न में कम irrigation की ज़रूरत होती है। मानसून में, बारिश के दिनों में कम होती है। तो पढ़ते हैं हम सोर्सेज ऑफ irrigation. पॉन्ड्स के थ्रू, वेल्स के थ्रू, लेक्स, डैम्स, रिवर्स, इनके थ्रू जो है पानी लिया जाता है जो क्रॉप्स को फुलफिल करता है। सबसे पहले ये वेल्स दिखाए हुए हैं। वेल्स के थ्रू ये ट्रेडिशनल मेथड हम देख रहे हैं, जो ट्रेडिशनल मेथड से हम पानी लेके सिंचाई करते हैं।
वेल्स का वाटर जो है कैटल्स के लिए भी यूज़ होता है, ह्यूमंस के लिए भी। तो पहले ट्रेडिशनल मेथड देखते हैं जो प्राचीन समय से चलते आ रहे हैं। पुली सिस्टम, चेन पंप, ढेकली, रहट। पुली सिस्टम में क्या होता है, वेल के अंदर एक ये पुली सेट की जाती है और रोप की हेल्प से वाटर को जो है एक साइड बकेट बाँध के वाटर पुल किया जाता है। लेकिन इस तरह से पानी की डिस्ट्रीब्यूशन जो है अनइवन होती है, क्योंकि बकेट भर भर के को, कोई कहीं पे ज़्यादा पानी डाला जाएगा, कहीं पे कम पानी डाला जाएगा। Next is chain pump. Chain pump में अगेन कि एक चेन की हेल्प से जो है एक साइड जो चेन है उसके पुली अटैच होती है और दूसरी साइड इस पे मल्टीपल बकेट, बहुत सारी बकेट जो है वो जुड़ी हुई होती हैं। जैसे ही ये पुली जो है ये रोटेट होती है, इसको या तो इलेक्ट्रिक पावर से रोटेट करवाते हैं या फिर किसी एनिमल बुल वगैरह की हेल्प से रोटेट करवाते हैं। तो जैसे ये रोटेशन होती है तो लगातार जो है बकेट्स भरती रहती हैं और उनको फिर वाटर सप्लाई की जाती है फील्ड में। नेक्स्ट is ढेकली। ढेकली के अंदर क्या करते हैं, जो वाटर बॉडी है, जो वाटर का वेल बना हुआ है कुआँ, उसके साथ एक वुड का बना हुआ लीवर सेट कर देते हैं। उसके ऊपर लीवर के ऊपर लकड़ी की एक डंडी लगाते हैं, उसको नीचे की तरफ प्रेस करेंगे तो उसके आगे की तरफ जो बकेट बंधी हुई है वो भर के बाहर आएगी। इसको बोलते हैं लीवर सिस्टम या ढेकली सिस्टम। इसमें पानी की वेस्टेज बहुत होती है। नेक्स्ट is रहट सिस्टम। रहट सिस्टम में क्या होता है कि जो है बैलों की मदद से इस पुली को रोटेट करवाया जाता है और जैसे जैसे बैल मूवमेंट करते हैं आगे की तरफ तो ये बैल भी ऐसे राउंड राउंड घूमेंगे और इधर से ये पुली भी घूमेगी। तो वो जो चेन है दोनों के साथ अटैच है, बैलों के साथ भी और उस पुली के साथ भी। तो ये इसको बोलते हैं रहट सिस्टम। ये राउंड राउंड ऐसे रोटेट करते हैं बुल्स और ये भी जो पुली है वो भी फिर राउंड राउंड रोटेट करेगी। Modern methods of irrigation.
Next are modern methods of irrigation. Modern methods के अंदर जो irrigation है वो वेल्स के, सॉरी, ट्यूबवेल वगैरह या ड्रिप सिस्टम, स्प्रिंकलर सिस्टम इनके थ्रू होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्प्रिंकलर सिस्टम। इसमें क्या होता है, बहुत सारे ऐसे परपेंडिकुलर पाइप लगाए जाते हैं जिनके अंदर थोड़ी थोड़े डिस्टेंस पे ऐसे नोज़ल लगी हुई होती है। ये नोज़ल जो ब्लैक कलर से दिखा रखी है, इसको इन सारे पाइप्स को मेन पाइपलाइन के साथ अटैच कर देते हैं और जैसे ही ऑन करते हैं पंप को तो इन नोज़ल के थ्रू वाटर जो है स्प्रिंकल होता है। थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे ये स्प्रिंकलर लगे हुए हैं तो क्रॉप को जो है इक्वल वाटर जो है वो अवेलेबल होता है स्प्रिंकलिंग की फॉर्म में। ये नोज़ल के थ्रू वाटर जो है स्प्रिंकल होके बाहर आता है। इससे एक तो वाटर की वेस्टेज कम होती है, कम पानी में ज़्यादा सारे प्लांट्स को वाटर अवेलेबल होता है। ये है स्प्रिंकलर सिस्टम। स्प्रिंकलर सिस्टम के साथ एक और सिस्टम है, that is drip system. Drip system में क्या होता है, यही जो मेन पाइपलाइन है इनके नीचे की तरफ एक ड्रिप लगी हुई होती है, ऐसे ये जो स्ट्रक्चर दिखा रखा है, ये ड्रिप जो है ये प्लांट की रूट तक पहुंचती है, ठीक है। और जैसे ही ऑन करते हैं इन ड्रिप्स के थ्रू वाटर जो है प्लांट्स की रूट तक ड्रॉप बाय जो है वो जाकर गिरता है। तो जहाँ पर पानी चाहिए है प्लांट्स को, यानी कि प्लांट्स की रूट्स तक चाहिए है, वो इस ड्रिप सिस्टम के थ्रू पहुँचता है। तो ये हमने डिफरेंट मेथड्स देखे हैं irrigation के। क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट में नेक्स्ट जो है that is cropping pattern. Cropping pattern का मतलब होता है कि किसी भी फील्ड के अंदर जब कोई क्रॉप ग्रो करवाते हैं तो उसके सीड्स को किसी डेफिनेट पैटर्न में सो करना, बीजना, जो खेत के अंदर बीजते हैं जाके सीड्स, तो उनको किसी डेफिनेट पैटर्न के अंदर ग्रो करना। ऐसा करने से पहले जो फार्मर्स होते थे, प्री टाइम के जो आदिवासी लोग थे, वो क्या करते थे, <clears throat> ऐसे ही रैंडमली सीड ग्रो कर देते थे, लेकिन उससे क्या है, यील्ड जो है अच्छी नहीं होती थी। तो बाद में जो है फार्मर्स को पता लगा कि अगर यही सीड्स हम किसी प्रॉपर मैनर में, प्रॉपर पैटर्न में ग्रो करवाएँ तो उससे अच्छी यील्ड होती है। ये देखिए, इसमें एक डेफिनेट पैटर्न में ग्रो करवाना और एक रैंडमली कहीं पे सीड डालना कहीं पे नहीं डालना, तो ये एक अनप्लान्ड पैटर्न है। तो प्लानिंग का मतलब क्या होता है? प्लानिंग का मतलब है कि हमारे पास जो फील्ड अवेलेबल है उसके अंदर हम मैक्सिमम यील्ड लेने के लिए सही पैटर्न से सीड्स को ग्रो करवाएँ। ये देखो अलग-अलग सीड्स जो हैं अलग किस तरह से मैक्सिमम यील्ड इनसे ली जाती है। एक तो फ़ायदा क्या होता है, सीड्स की क्वालिटी सीड का ध्यान रखना, रेजिस्टेंस डिजीज़, पेस्ट से डिजीज़ से, शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम।
मैक्सिमम यील्ड लेने के लिए cropping pattern को अपनाना बहुत ज़रूरी है। अब cropping patterns जो हैं आपके तीन टाइप के हैं, जिसमें सबसे पहले पढ़ेंगे हम मिक्स्ड क्रॉपिंग। मिक्स क्रॉपिंग में क्या होता है कि एक ही फील्ड के अंदर जो है इकट्ठे मिक्स करके सीड डाल देते हैं, दो दो या तीन क्रॉप्स के मिक्स करके, तो वो दोनों क्रॉप जो है अलग-अलग ग्रो करती रहेंगी फील्ड के अंदर, क्योंकि उनकी न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट जो है वो अलग-अलग है। किसी ने कोई सा न्यूट्रिशन लेना है सोइल से, किसी ने दूसरे वाला लेना है, तो इस तरह से उनको। लेकिन इसमें एक चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि जब भी हम सीड को सिलेक्ट करते हैं दो क्रॉप्स के, तो वो सीड आपस में कम्पीट ना करें लाइट के लिए, न्यूट्रिएंट के लिए या वाटर के लिए, उनके बीच में किसी तरह का कोई कंपटीशन ना हो। दोनों की न्यूट्रिएंट जैसे ये दिखा दिखा रखा है, अब ये फर्स्ट जो है ये चने का है और दूसरे वाला वीट का है, दोनों की न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट अलग-अलग है, तो दोनों आपस में कोई कंपटीशन नहीं करेंगे, दोनों की प्रॉपर ग्रोथ होगी। डबल बेनिफिट हो सकता है फार्मर को इससे अगर दोनों क्रॉप्स अच्छी पैदावार हुई तो। Next is intercropping. Intercropping का मतलब होता है कि एक जो मेन क्रॉप है उसके बीच में कोई दूसरी क्रॉप ग्रो करवाना। देखो मिक्स क्रॉपिंग में तो सीड्स मिक्स करके डाले थे, इसमें क्या होता है फील्ड के अंदर पूरी एक रो, पूरी एक लाइन एक क्रॉप की, दूसरी लाइन जो है फिर किसी दूसरी क्रॉप की, इस तरह से जो मेन क्रॉप है उसके बाद इंटरक्रॉप की एक दो लाइनें, फिर मेन क्रॉप की लाइन, फिर इंटरक्रॉप की लाइनें, ऐसे लाइनों में क्रॉपिंग की जाती है। इंटरक्रॉपिंग में फिर है next is crop rotation. Crop rotation का मतलब होता है क्रॉप्स को रोटेट कर करके, चेंज कर करके ग्रो करवाना, क्योंकि लगातार एक ही क्रॉप अगर फील्ड में ग्रो करवाते रहते हैं तो वो क्या होता है, उससे सोइल की फर्टिलिटी डिक्रीज़ हो जाती है। तो अगर हम ऐसी क्रॉप रोटेशन करें कि पहले एक क्रॉप जो ग्रो करवाई वो क्रॉप कुछ और न्यूट्रिएंट ले रही है सोइल से, फिर दूसरी क्रॉप ग्रो करवाई जो वो वाले न्यूट्रिएंट ना, ना लेके कोई दूसरे टाइप के न्यूट्रिएंट ले रही हैं, तो इससे सोइल के अंदर न्यूट्रिएंट का बैलेंस बना रहता है, ठीक है। और जो नेक्स्ट क्रॉप ग्रो करवाते हैं मेन क्रॉप के बाद, वो ऐसी होनी चाहिए कि उसकी मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट कम हो, न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट कम हो। तो क्रॉप रोटेशन के अंदर हम जो देखते हैं वन ईयर रोटेशन में जैसे मेज़ के बाद मस्टर्ड ग्रो करवा दिया, फिर राइस के बाद वीट ग्रो करवा दिया, इस तरह से। टू ईयर रोटेशन में मेज़ के बाद मस्टर्ड, शुगर केन के बाद मेथी। तो ये था आपका क्रॉप रोटेशन।